दोस्तो नमस्कार भूख नहीं लग रही है आपको कुछ भी खाने का मन नहीं कर रहा है आपको भूख भहुत कम लग रही है तब यहाँ वीडियो कम्प्लेट के आपके लिए है आप इस वीडियो के माध्यम से नौलेज ले करके अपनी अगनी को प्रदिप्त कर सकते हैं आधा चम्मच सहथ भूजन के बाद आपको लेना है अगर आप ऐसे डेली के लेने लग जाते हैं नित्ते अगर आप आप आधा चम्मच सहथ और अद्रक का रश दोनों को मिला करके भूजन के बाद अगर आप लेते हैं तो निस्ची थी आपकी भूख बर जाएगी ऐसा आपको कुछ दिनों तक लगातार करना है जब आपकी भूख परियापत मात्रा में बढ़ जाए और आपको ऐसा लगे कि अब हमारी मेरी जो भूख है वह ठीक है तब आप इस प्रियोग को बंद कर सकते हैं दूसरा आपको हरी मेथी हरी मेथी की सबजी का अगर आप सेवन करते हैं भूजन के साथ अगर आप हरी मेथी की सबजी का सेवन करते हैं तो जो हरी मेथी है वह सरीर में ठंडक परदान करती है साथी साथ हमारी भूख को उत्तीजित करती है इसके अलावा भी अगर आपको इन उपाई के अलावा भी अगर आपको लाव नहीं मिल रहा है तब ऐसी इस्थिती में आपको बैधनात का त्रिफला चून, साथी साथ संखवटी, बैधनात त्रिफला चून और संखवटी इनको आपको रात्री में भोजन के बाद हलके गुन-गुन पानी से लेना चाहिए. चूनकी दवा लेने से पहले आपको अपने नजदी की आयरवेदिक अनुभवी वैद से, क्योंकि आपको अपनी मर्जी से किसी भी प्रकार की दवा को नहीं लेना है. त्रिफला चून और संखवटी का सेवन आप किशी अनुभवी आयरवेदिक वैदि की सलाह से कर सकते हैं. I hope मेरे दवारदी के जानकारी आपको अच्छे लगी हो. Thank you.